तो नमस्कार अगर आप अधार UPI इस्तमाल करना चाहते हैं तो आपको term and condition पता होनी चाहिए तभी आप अधार UPI को इस्तमाल कर सकते हैं जिसे कि आप जानते हैं कि अगर आपको UPI यूज करना है तो डेविट कार्ड से आप UPI को यूज कर सकते हैं लेकिन आने वाले समय में मैं आपको बता दू 30 जून तक में आपका अधार से UPI आप लोग यूज कर पाएंगे तो आपको term and condition पता होनी चाहिए क्या है वो term and condition आपको जानना बहुत जरूरी है तभी आप UPI को इस्तमाल कर सकते हैं तो सबसे पहले आप समझे आधार UPI को इस्तमाल करने के लिए इस बात को समझते हैं आधार UPI किसको कहते हैं आप जो है UPI को इस्तमाल करने के लिए जिसमें आधार का प्रयोग किया जाता है उसे आधार UPI कहते हैं आपको अभी तक जो है UPI जब इस्तमाल करते हैं तो पिट कार्ड यूपियाई भी का सकते हैं लेकिन जब आप अधार से यूपियाई इस्तवाल करेंगे तो आधार यूपियाई उसको कहते हैं चलिए हम आपको बताते हैं कि क्या है वो ठर्म cities and condition जिसको आफको follow करना चाहिए तभी आप जो है अधार Word q.e.at कर सकते हैं दोस्तों जो आपके खते में मौबा-no । जुरा हुआ है वही आपके अधार में जुरा होना चाहिए तभी आप अधार wondering को Из्तेमाल कर सकते हैं याक इस तरह से भी समझ सकते हैं जो आपके अधार में मुवाइल नंबर जुरा हुआ है वो खाते में होना चाहिए यानि कि जो आपका अधार का जो है मुवाइल नंबर और खाते का जो मुवाइल नंबर है दोनों सेम होना चाहिए अलग अलग नहीं होना चाहिए अगर अलग अलग होगा तो आप अधार UPI इस्तमाल नहीं कर सकते हैं, अगर सेम होगा तो आप जो है अधार UPI इस्तमाल कर सकते हैं, तो दूसरा term and condition यह है कि आपके खाते में अधार जुरा हुआ होना चाहिए, तो जब तक आपके खाते में अधार जुरा हुआ नहीं होगा, तब आप लोग जो है अधार UPI का इस्तमाल नहीं कर सकते हैं, तो सबसे पहले अगर आपके खाते में अधार जुरा हुआ नहीं है, तो आप अपना ब्रांच जाके अधार जुरा सकते हैं, अपने एकाउंट में, तो यह जो है दो टर्म एंड कंडिशन है, जिसे आपको फोलो करना है, अगर आपक आपको बता दू, आने वाले समय में अगर और भी टर्म एंड कंडिशन इस पे लागू होंगे, तो मैं आपको आने वाले समय में बताऊंगा, तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा जरूर, तो दोस्तों फिर मिलते हैं किसे एक और नए सांदार वीडियो में, अनिवा